मेरे घर की इकोनॉमिकल कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी, तो मैं भी कई बार मिट्टी काटने का काम किया। मैंने मिट्टी काट करके खुद कई बार पैसे कमाए हैं। जो दर्द है इसको परमानेंटली हमको ख़त्म करना है तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है, वो है पढ़ाई। और मैं 104 डिग्री फीवर में मैं पटना में गया एग्ज़ाम देने के लिए। तो उन्होंने कहा कि शायद इसे ब्लड कैंसर है या कालाजार है। तो ये एक ऐसा मोमेंट था जब मैं पूरे अंदर से सिहर गया था। चार बार असफल होने के बावजूद आप पांचवी बार के लिए यदि तैयार होते हैं तो उसके पीछे आपका सिर्फ। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Amrit raj है। मैं बिहार राज्य के एक छोटे से ज़िले जहानाबाद का किशुनपुर गांव का रहने वाला हूं। भारत में यदि पांच टफेस्ट एग्जाम की बात की जाए तो उसमें एक NET JRF का एग्ज़ाम होता है, जिसमें मैंने जून 2019 में इतिहास विषय के साथ विथ 97.19 परसेंटाइल मैंने JRF क्वालिफाइड किया है। आज मैं जोश टॉक के माध्यम से आप लोगों के साथ अपने सक्सेस जर्नी शेयर करने जा रहा हूँ। मैं काफ़ी दिनों से जोश Talks का वीडियो देखता था। जोश Talks का वीडियो देखते देखते आज मेरा खुद का वीडियो जोश Talks पे आ रहा है। जैसा कि मैंने बताया, मैं जहानाबाद ज़िले के किशुनपुर गांव का रहने वाला हूं। एक वैसा गांव जहां पढ़ाई लिखाई का माहौल उन्नीस सौ पंचानवे में जब मेरा जन्म हुआ था तब क्या आज 2020 में भी वहां पढ़ाई लिखाई का माहौल नहीं है। और मेरे घर की इकोनॉमिकल कंडीशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। मेरे माता पिता दोनों मजदूरी किया करते थे। तो अमूमन ऐसा होता था कि माता पिता मजदूरी करने जाते थे तो मुझे भी उनके साथ मजदूरी करने जाना होता था। तो 48 डिग्री का टेम्परेचर, एक महिला अपने गमले में मिट्टी लेकर के मिट्टी खोदती हो इस आस में कि मेरा बेटा इस मिट्टी से कमाए हुए पैसे से पढ़ेगा और एक दिन मेरा दुख दूर करेगा, ये दर्द दूर करेगा। तो मैंने उस समय मैं भी माँ के साथ जाता था, तो मैं भी कई बार मिट्टी काटने का काम किया। मैंने मिट्टी काट करके खुद कई बार पैसे कमाए हैं। उस समय सौ रुपये मिलते थे दिन भर के, तो मुझे माँ ले जाती थी कि तुम मिट्टी ढोना नहीं, बस रहना, तुम्हारे नाम से सौ रुपये मिल जाएंगे। लेकिन मैं वहाँ जाता था तो एक माँ का दर्द मेरे अंदर भी था और मुझे लगता था कि मेरी माँ कर रही है तो मुझे भी करना चाहिए, और मैं करता था। और उस मिट्टी जब मेरे माथे पे डाला जाता था उस समय मुझे एहसास होता था कि इस बीमारी, इस जो दर्द है, इसको परमानेंटली हमको ख़त्म करना है तो मेरे पास सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है, वो है पढ़ाई। तो उस दौरान जब मेरी प्राइमरी स्कूल में एजुकेशन की बात हुई, नाम लिखाने की बात हुई, तो जब वहीं मुझे प्राइमरी स्कूल किशुनपुर में एडमिशन के लिए ले जाया गया, उस समय मेरा कोई नाम नहीं था, लोग मुझे बिगलू बिगलू कहा करते थे। तो वहाँ मुझे फ़र्स्ट क्लास में एडमिशन हुआ और जब मैं नर्सरी में उस समय एडमिशन लिया तो मैं उस समय अपने घर का पहला बच्चा था जो नर्सरी में एडमिशन लिया था। उसके बाद वहाँ से फिर मैंने वन टू थ्री अपने घर से पढ़ाई की और घर से पढ़ाई करने के बाद जब वहाँ पढ़ाई लिखाई का माहौल नहीं था तो मेरे मामा जो कि पेशे से कंपाउंडर हैं, तो उनके गांव में थोड़े सी हमारे गाँव की तुलना में पढ़ाई लिखाई की माहौल सही थी। तो उन्होंने मुझे एजुकेशन के प्रति मेरे अवेयरनेस को, मेरे इंटरेस्ट को देख करके उन्होंने मुझे नानी गांव लेकर चले गए और मैं बाकी की जो मेरी स्कूली एजुकेशन हुई वो अब मेरे नानी गांव गोंसा से हुई। तो जब मैं गोंसा गया था तो उस समय मुझे वहाँ फिर से दाखिला करवाया गया फ़र्स्ट क्लास में। तो जब मैं पहली क्लास में मेरा एडमिशन लेने के लिए मैं गया था तो उस समय मेरे टीचर थे जयप्रकाश नारायण, तो उन्होंने मेरा नाम रखा Amrit raj. Amrit raj उस समय पटना के आईएएस हुआ करते थे, तो उन्होंने इसलिए मेरा नाम रखा था ताकि उन्होंने मामा को बोला कि ये लड़का आगे चलकर कुछ अच्छा करेगा। तब वहाँ से मैंने वन टू फाइव अपनी प्राइमरी स्कूल गोंसा से मैंने पढ़ाई की और प्राइमरी स्कूल गोंसा से पढ़ाई करने के बाद नानी गांव के बगल में एक गांव है दाऊदपुर, जहां हाई स्कूल दाऊदपुर में मेरा क्लास सिक्स में एडमिशन हुआ। मुझे याद है जब मैं क्लास सिक्स में एडमिशन के लिए गया था तो मेरे टीचर थे सुरेश यादव, उन्होंने मुझसे दो चार सवाल किए थे कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड। तो जब मैं छठी क्लास में गया था एडमिशन के लिए, उन्होंने बोला कि तुम तो बहुत छोटे हो, तुम्हारा क्लास सिक्स में एडमिशन अभी कैसे ले लें। तो उन्होंने बोला कि आपसे दो चार सवाल मैं पूछूंगा, आप जवाब दोगे तो मैं क्लास सिक्स में एडमिशन ले लूँगा। तो उन्होंने पहला उनका सवाल था ये कि आप कॉन्स्टिट्यूशन का फॉर्मेशन किसने किया था। तो मैं अभी तक किसी भी लोगों से प्रभावित नहीं हुआ, लेकिन मुझे ज़िंदगी में किसी एक पर्सनालिटी ने प्रभावित किया है तो वो है डॉक्टर बी आर अंबेडकर। तो मैं डॉक्टर बी आर अंबेडकर को बचपन से ही पढ़ता था, तो मैं जानता था कि कॉन्स्टिट्यूशन के फाउंडर हैं वो डॉक्टर अंबेडकर हैं। उसके बाद मेरा क्लास सिक्स में एडमिशन हो गया। क्लास सिक्स में एडमिशन होने के बाद मैं लगातार क्लास का चूँकि सबसे अच्छा स्टूडेंट हुआ करता था, मैं पढ़ने में इंटेलिजेंट था, तो क्लास सिक्स से लेकर के टेन तक मैंने हाई स्कूल दाऊदपुर से पढ़ाई की। जब क्लास टेन का रिजल्ट आया था तो मेरे क्लास से मात्र छः लड़कों ने फर्स्ट डिवीज़न हासिल किया था, जिसमें से एक मैं भी था। उसके बाद क्लास टेन करने के बाद जैसे अमूमन लोग करते हैं बिहार में, अक्सर लोग साइंस से पढ़ाई करते हैं इंटरमीडिएट की और मैथ लेते हैं, तो वैसा ही मैंने भी किया। मैथ लिया और मैं मैथ के लिए जहानाबाद, जो कि एक शहर हुआ करता है, तो मैं जहानाबाद में अपने इंटरमीडिएट की पढ़ाई के लिए आ गया। तो वहाँ मैथ के टॉपर, मैथ के एक बेस्ट टीचर हुआ करते थे, अभी भी हैं, लक्ष्मण कुमार। तो मेरा उनके यहाँ एडमिशन हुआ। तो मुझे याद है कि मैं सर के यहाँ जब एडमिशन के लिए गया था तो मैं पंद्रह सौ रुपया पे किया था फर्स्ट ईयर के लिए। तो उन्होंने फर्स्ट ईयर से टेस्ट लेना शुरू किया। तो मैं जब फर्स्ट ईयर से टेस्ट देना शुरू किया था मैथमेटिक्स के क्लास में, तो फर्स्ट ईयर से लेकर सेकेंड ईयर लास्ट तक कुल मेरे क्लास में थर्टी फोर टेस्ट हुए थे मैथ के, जिसमें थर्टी थ्री में मैं टॉपर था, लेकिन लास्ट का जो टेस्ट था मात्र उसमें मैं सेकंड लाया था। तो चूंकि क्लास में वहाँ भी मैं इंटेलिजेंट था, इस वजह कर इलेवेंथ में मुझे फ़ीस लगा था, बाकी ट्वेल्थ में मेरे सारे टीचरों ने मेरी फ़ीस माफ़ कर दी थी। ट्वेल्थ के बाद मेरी पढ़ाई जैसे बिहार में अमूमन लोग एसएससी की तैयारी में लग जाते हैं, लेकिन मेरा लक्ष्य थोड़ा और लोगों से डिफरेंट था। तो मैंने अपना मोटिव फिक्स किया था नेशनल डिफेंस एकेडमी में जाने का। तो मैं एनडीए की तैयारी के लिए मैं पटना निकल गया। चूँकि मैं वैसे स्कूल से एजुकेशन प्राप्त किया था जहां मैं बोरा लेकर के जाया करता था और वहां इंग्लिश नाम की पढ़ाई होती नहीं थी, तो मेरा इंग्लिश शुरू से कमज़ोर था और एनडीए में थ्री मार्क्स का इंग्लिश का एग्ज़ाम होता था। और फाइनली ये हुआ कि मैं एनडीए में सेलेक्ट नहीं हो पाया। लेकिन एनडीए में एक और पेपर हुआ करता था जीएस का पेपर। तो जीएस के पेपर की तैयारी के लिए मैं पटना में एक टीचर हैं डॉक्टर एम रहमान, मैं उनके यहाँ पढ़ाई करने के लिए जाता था। वो इतिहास पढ़ाते थे। तो एक दिन ऐसे ही वो इतिहास की क्लास में पढ़ा रहे थे चंद्रगुप्त मौर्य, तो वो सोसाइटी पढ़ा रहे थे, मौर्यन सोसाइटी। तो मैंने उनसे दो चार सवाल किए पढ़ने के बाद। उन्होंने बाद में फिर मुझे बुलाया ऑफिस में और पर्सनली मुझसे कांटेक्ट किया और उन्होंने बोला कि अभी तुम्हें और पढ़ने की आवश्यकता है, तुम्हारे अंदर इतना क्यूरियोसिटी है, तुम्हें किसी अच्छे से कॉलेज से इतिहास में ग्रेजुएशन करनी चाहिए। तो फिर मैंने वहाँ से मोटिव फिक्स किया कि अब मैं इतिहास से ग्रेजुएशन करूँगा। तो बिहार में अमूमन जो लोग इतिहास से या किसी भी सोशल साइंस के सब्जेक्ट से करना चाहते हैं तो वो बिहार का नंबर वन कॉलेज है पटना कॉलेज पटना, वहाँ दाखिला लेते हैं। वैसा ही मैंने भी किया। पटना कॉलेज में दाखिला लेने मेरे मेरे लिए आसान नहीं था, तो मैंने पटना कॉलेज का एंट्रेंस दिया। एंट्रेंस क्वालिफाई करने के बाद एक डेट निकाला जाता है आपको एडमिशन के लिए, लेकिन वो डेट संयोग से पता नहीं चल पाया। मेरे पास स्मार्टफोन नहीं हुआ करता था उस समय। तो एडमिशन नहीं लेने के पीछे एक वजह भी थी कि जब मैं एडमिशन के लिए जा रहा था तो मेरे पास पैसे नहीं थे। तो मैंने अपनी माँ को बताया कि मुझे पटना कॉलेज में पढ़ना है, एडमिशन के लिए मेरे पास पैसे नहीं हैं। तो मुझे याद है उन्होंने गांव से किसी आदमी से उन्होंने कर्ज लेकर के मुझे पंद्रह सौ रुपये मेरे छोटे भाई के द्वारा पटना भेजवाया और उस पंद्रह सौ रुपये लेकर के मैं पटना कॉलेज में गया एडमिशन लेने के लिए, जबकि डेट तो आउटडेटेड हो चुका था। तब मैंने प्रिंसिपल से संपर्क किया और प्रिंसिपल उस समय थे रास बिहारी प्रसाद सिंह, तो उन्होंने मेरा साथ दिया और वहाँ किरण मैम ने मेरा साथ दिया और फिर फाइनली जा कर के मेरा पटना कॉलेज में एडमिशन हुआ। जब मेरा पटना कॉलेज में एडमिशन हुआ तो वहाँ मुझे अच्छे प्रोफेसर्स का मार्गदर्शन मिला। जब क्लास थर्ड ईयर में गया, मैं ग्रेजुएशन का थर्ड ईयर में जब था, तो मैंने भी अपना टारगेट फिक्स किया कि अब मुझे भी प्रोफेसर बनना है और मैं भी एजुकेशन देने में लोगों को हाथ बटाऊंगा। तो वहाँ से जब मुझे पता चला कि प्रोफेसर बनने के लिए आपको NET JRF की एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होता है, तो मैंने उस समय पहली बार ग्रेजुएशन के थर्ड ईयर में मैं पहली बार जाना कि NET नाम की भी कोई चीज़ होती है। तो फिर मैंने प्रोफेसर डेजी नारायण से मैंने संपर्क किया और उन्होंने मुझे बताया। फिर मैंने NET की तैयारी वहाँ से शुरू कर दी। तो एक तरफ मुझे मास्टर की तैयारी करनी होती थी और दूसरी तरफ मैं JRF की तैयारी कर रहा था। चूँकि पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा था और साथ में NET की तैयारी कर रहा था, तो मैं जनवरी 2017 में पहली बार एग्ज़ाम दिया NET का। और उस समय चूँकि मेरी तैयारी नहीं थी तो जनवरी 2017 में मैंने एग्ज़ाम देकर देखा कि यह क्वेश्चंस का लेवल क्या होता है। उसके बाद मुझे पता चला कि क्वेश्चंस का स्टैंडर्ड कुछ ज़्यादा ही होता है। तो उसके बाद फिर जनवरी 2017 में मेरा फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ। फिर उसके बाद नवंबर 2017 में मेरा दूसरा एग्ज़ाम होने वाला था NET का। तो एक दूसरे एग्ज़ाम नवंबर 2017 के एग्ज़ाम से ठीक एक सप्ताह पहले मुझे डेंगू हो गया और मैं 104 डिग्री फीवर में मैं पटना में गया एग्ज़ाम देने के लिए, पटना दून पब्लिक स्कूल में उस समय मेरा सेंटर था। तो उस समय भी फाइनली मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ। फिर उसके बाद तीसरे एग्ज़ाम की बारी आई तो मैं जुलाई 2018 में मेरा तीसरा अटेम्प्ट था। एक तरफ मैं NET से लड़ रहा था, दूसरी तरफ बीमारी से लड़ रहा था और तीसरी तरफ जो घर वालों के ताने थे उससे भी मैं जूझ रहा था। तो इस दौरान जब मैं जुलाई 2018 में मैं एग्ज़ाम देने गया तो उस समय NET का पैटर्न बदल गया था। तो उस पैटर्न ने सारे लोगों को परेशानी में डाला। तो ऑब्वियस सी बात है मुझे भी परेशानी में डाला होगा। तो जुलाई 2018 में भी मेरा फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ। तब फिर फाइनली बात आई दिसंबर 2018 की। लेकिन जुलाई 2018 से पहले एक मेरे साथ इंसिडेंट हुआ, वो ये था कि जुलाई 2018 से पहले एक महीना मुझे अचानक से पेट में दर्द रहने लगा। तो जब पेट में दर्द रहने लगा था तो मैं आ, गया अचानक से, एक महीने से मैं किसी को बता नहीं रहा था। तो एक महीने बाद मैं गया आ, Patna medical college hospital PMCH में। तो वहाँ डॉक्टरों की टीम ने, जब जूनियर डॉक्टरों की टीम ने मेरा पेट को देखा तो उन्हें बीमारी मेरी समझ में नहीं आई। तो उन्होंने अपने सीनियर डॉक्टर को बुलाया और सीनियर डॉक्टर ने आते ही मेरा पेट छूकर बोला कि तुम्हारे पास समय बहुत कम है। मुझे अचानक से बात समझ में नहीं आई कि समय बहुत कम है का क्या मतलब है। तो फिर उन्होंने मुझसे पूछा कि तुम क्या करना चाहते हो। मैं बोला कि मुझे प्रोफेसर बनना है, मैं NET JRF की तैयारी कर रहा हूँ, मुझे वो क्रैक करना है। तो उन्होंने मुझसे बोला कि तुम्हारी ज़िंदगी रहेगी तभी तो तुम NET करोगे। तो मैंने कहा कि ऐसा क्या हो गया। तो उन्होंने मुझे बोला कि तुम्हें तीस दिन के अंदर ऑपरेशन कराना होगा, तुम्हारे गॉल ब्लाडर में स्वेलिंग हो गया है। तो मैं भी अचंभित रह गया कि आ, ये क्या हो गया मेरे साथ, मैं ऐसा तो एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। तो फिर मैंने तुरंत हॉस्पिटल से बाहर निकला और अपने मामा से संपर्क किया। उनसे मैंने बताया कि सिचुएशन ऐसा ऐसा है। तो उन्होंने एक प्राइवेट डॉक्टर हैं, डॉक्टर केवल सरन जो पटना में बैठते हैं, वो उनसे संपर्क किया और उनके यहाँ वो मुझे भेजे। फिर वहाँ गए तो मुझे पता चला, उस डॉक्टर ने बोला कि इन्हें टाइफाइड है। तो टाइफाइड समझ करके मुझे एक महीना तक लगातार इंजेक्शन दिया गया। ये शरीर में एक भी, शरीर के दोनों हाथ में एक भी नस बचा हुआ नहीं था जिसमें मुझे इंजेक्शन नहीं लगा होगा। तो वो इंजेक्शन एक महीना लगने के बाद, और उस दौरान मुझे चेकअप भी हो रहे थे, तो बीमारी का पता नहीं चल रहा था। एक तरफ मैं, मेरा जो डेस्टिनेशन था जो मैं फिक्स किया था कि मुझे JRF करना है, और एक तरफ मेरा पर्सनल लाइफ चल रहा था जिसमें मैं NET की तैयारी कर रहा था। तो और एक तीसरा जो एस्पेक्ट था वो था आपका, मैं पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा था। तो वो तीनों चीज़ को एक साथ डील करना मेरे लिए आसान नहीं था। तो जब मैं गया डॉक्टर के यहाँ तो डॉक्टर ने देखते ही मुझे बोला कि ये अब टाइफाइड का चूँकि हो गया, कोर्स ख़त्म हो गया एक महीने का, तो फाइनली टाइफाइड ठीक हो गया। तब पता चला कि इसे मूल जो बीमारी है वो टाइफाइड नहीं है। उन्होंने मुझे ऑफ चैम्बर में बुलाया और मैं याद है कि मैं जब चैम्बर में गया था और मेरे साथ मामा थे, तो उन्होंने कहा कि शायद इसे ब्लड कैंसर है या कालाजार है। तो ये एक ऐसा मोमेंट था जब मैं पूरे अंदर से सिहर गया था। अब एक मोमेंट के लिए JRF वगैरह सारा चीज़ मेरे अंदर से सुन हो गया था, मैं जीरो पे चला गया था कि ये क्या हो गया। फिर मैंने वहीं पे डिसाइड किया कि ये ब्लड कैंसर चूँकि ऐसी बीमारी है जो कि अच्छे अच्छे लोगों को ठीक नहीं होता, अमूमन उसमें नब निन्यानवे प्रतिशत जो पेशेंट है उनकी डेथ हो जाती है और हमारे जैसे गरीब लोगों के इस बीमारी का इलाज करना, अफोर्ड करना भी आसान काम नहीं था। तब फिर आ, उन डॉक्टर केवल सरन ने मुझे सजेस्ट किया कि आप cancer expert doctor Mithilesh Kumar जो राजेंद्र नगर रोड नंबर बारह में बैठते हैं, वो ऑन्कोलॉजिस्ट हैं और पीएमसीएच के एचओडी हैं कैंसर विभाग के। तो मैं उनके यहाँ रात में गया दस बजे रात में कैंसर के चेकअप के लिए। जब कैंसर के चेक चेकअप के लिए मैं गया था तो उनसे मुलाकात नहीं हुई। उस रात मुझे नींद नहीं आई और फिर कल सुबह मैं दस बजे गया कि आखिर कैंसर है तो जल्दी से इसका ट्रीटमेंट होगा, तो हो सकता है यदि बेटर होना होगा तो होंगे, तो इसीलिए मैं गया था। जब सुबह मैं गया तो उन्होंने ब्लड कैंसर के चेकअप के लिए आपके पेट से पेट में इंजेक्शन डाल करके थोड़ा सा मांस निकालना होता है, उससे आपका चेकअप किया जाता है। तो उन्होंने मुझे उदयन स्कैन सेंटर भेजा जो वहीं पे है, उदय प्रताप स्कैन सेंटर पटना में ही। तो मैं वहाँ गया। तो जब मैं वहाँ गया तब फिर वहाँ चार डॉक्टरों की टीम ने मुझे लेटा दिया और उसके बाद चारों डॉक्टर एक साथ इतना मोटा इंजेक्शन लेकर के चारों ने मुझे एक एक ही साथ पेट में डाला। और उस समय ऐसा लगा था कि मैं मैं हूँ ही नहीं यहाँ पर, कुछ ऐसा लग रहा था कि मैं बिल्कुल ख़त्म हो गया। तो लेकिन दर्द भी हो रहा था और सामने में मामा थे और मैं उस दर्द को बर्दाश्त कर रहा था। लेकिन उस दर्द में भी मुझे ये फोकस था मैं कि ये दर्द चाहे जितना भी हो, मुझे फाइनल डेस्टिनेशन मेरा है JRF पे, मैं वहाँ पहुँचूँगा। मैं ब्लड कैंसर से भी लड़ूँगा, चाहे जो भी बीमारी हो मैं उस सबसे लड़ने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं JRF से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करूँगा। तो फिर वहाँ से जब आ, मेरा ट्रीटमेंट हुआ तो मैम थी जो, उसने मुझे पूछा फाइनली कि तुम्हें दर्द नहीं होता, तुम रोते क्यों नहीं? बोले मैं उनसे कुछ बोला नहीं। मैं बोला कि अक्सर ऐसा होता है कि बचपन से मैं मेरा हालात ऐसा बीता था गरीबी में कि ये सब दर्द वगैरह मेरे लिए कुछ चीज़ें नहीं थी। आपको इतना इससे ज़्यादा पहले मैं फेस कर चुका था। एक वैसा दर्द जिसकी माँ 48 डिग्री टेम्परेचर में मिट्टी काट कर अपने बेटे को दो चार पैसे देती है पढ़ने के लिए, वो दर्द से ज़्यादा इस कैंसर का दर्द कतई नहीं हो सकता था। तो मुझे ये दर्द बिल्कुल महसूस नहीं हो रहा था। और उसके बाद जब मैं वहाँ से गया, फाइनल रिपोर्ट आई जब, तो पता चला कि इसे ब्लड कैंसर नहीं है। तो फाइनल जब दूसरे बीमारी का रिपोर्ट आया तो उसमें पता चला कि इसे कैंसर नहीं बल्कि एब्डोमिनल ट्यूबरक्लोसिस है। तो एब्डोमिनल ट्यूबरक्लोसिस भी इंडिया के पांच जो डेंजरस डिजीज़ है उसमें से एक एब्डोमिनल ट्यूबरक्लोसिस भी है, जिसमें भी ऑलमोस्ट पेशेंट की डेथ हो जाती है। तो उसमें अब एब्डोमिनल ट्यूबरक्लोसिस से चूंकि मुझे लड़ना था और जो ट्यूबरक्लोसिस बीमारी में होता है वो एक साल आपका दवा का कोर्स होता है, तो एक साल का कोर्स मेरा जून 2018 से शुरू हो गया। जब जून, जून 2018 से मेरा कोर्स, दवा कोर्स की शुरुआत हुई तो उसमें मुझे एक महीने तक, अ, तीन महीने तक, सॉरी, 100 दिन तक लगातार मुझे इंजेक्शन लेने थे। तो 100 डेज तक इंजेक्शन लेने थे। और उस समय चूंकि बरसात आ गया था तो मेरे, अ, घर से दूर था क्लिनिक जहां मैं रूम लेकर के रहता था। तो वहाँ मैंने क्या किया कि बचपन में मेरे कम-, मामा कंपाउंडर थे, तो मु-, उन्होंने मुझे इंजेक्शन देना बचपन में ही सिखा दिया था। तो मैं अपने दोस्तों को इंजेक्शन देना सिखा दिया कि मैं वहाँ दूर नहीं चल करके जाऊँगा, तुम मुझे इंजेक्शन दे देना रूम पर ही और मैं सही रहूँगा। तो लगातार 100 डेज तक इंजेक्शन चले और साथ में मुझे याद है 12 दवा चलते थे, 12 मेडिसिन एक साथ, इंजेक्शन 2 एक साथ। और सिचुएशन ऐसा हो चुका था कि, अ, शरीर में मांस नहीं था, सिर्फ हड्डी बचा हुआ था। फिर भी एक डेस्टिनेशन जो था मेरा JRF, वहाँ से कोई मुझे भटका नहीं रहा था, क्योंकि वहाँ जो मैंने मोटिव फिक्स किया था मैं वहीं पे अड़े हुए था कि ये सारी चीज़ों से मैं लड़ सकता हूँ, लेकिन JRF से कॉम्प्रोमाइज़ मैं नहीं कर सकता हूँ। तो फिर एब्डोमिनल ट्यूबरक्लोसिस की मेरी, अ, दवा चलने लगी और लगातार एक साल तक चली। तो बारी आई दिसंबर 2018 की। मैं अपने रूम के चारों तरफ लिख करके रखा था JRF इन दिसंबर 2018। तो दिसंबर 2018 का जब एग्ज़ाम का बारी आया तो उससे ठीक 15 दिन पहले मेरे रिलेटिव्स कोई आ गए मेरे फ्लैट पे, तो उनके वजह से मेरी पढ़ाई डिस्टर्ब हो गई और पढ़ाई डिस्टर्ब हो गई तो वो रिजल्ट में बाधा उत्पन्न हो गई। तो फाइनली दिसंबर 2018 का भी जो पीरियड था उसमें भी मैं नहीं सेलेक्ट हो पर, हो पाया। तो फिर ये ऐसा मोमेंट था जब आप बीमारी से भी लड़ रहे थे और घर वाले का, खासकर जो जिन लोगों ने मुझे गोद में खिलाया उन लोगों के भी ताने आते थे कि अब छोड़ दो, अब तुमसे नहीं होगा। ये JRF जो करते हैं वो ज़्यादा उम्र के लोग करते हैं, NET तो लोग हार जाते हैं तब करते हैं, लेकिन मैंने टारगेट फिक्स किया था कि मैं NET कर कर के दिखाऊंगा। मैं उन लोगों को कतई जवाब नहीं देता था। मुझे लगता था कि मेरा जिस दिन रिजल्ट आएगा उस दिन इनको जवाब मिल जाएगा। लेकिन इसके साथ एक और दर्द जुड़ा हुआ है जिसको मैं अपने घर वालों को नहीं बताया था। डॉक्टरों ने मुझे पैदल चलने से मना किया था, लेकिन मैं अपने खर्चे के लिए होम ट्यूशन पढ़ाया करता था और मैं चार किलोमीटर, चार किलोमीटर अपने रूम से पैदल चल करके फोर्थ फ्लोर पे चढ़कर मैं पढ़ाने जाया करता था। मैं जिनके यहाँ पढ़ाने जाता था उन लोगों किसी को भी मैं आभास नहीं होने दिया कि मैं एब्डोमिनल ट्यूबरक्लोसिस से पीड़ित हूँ। ये मेरा दर्द था, मैं किसी के साथ शेयर करना नहीं चाहता था। एक दो लोगों के साथ शेयर किया था तो उन लोगों ने मेरा मजाक भी उड़ाया था। उसके बाद फिर जब फाइनल, अ, नेक्स्ट एग्ज़ाम की बात आई तो वो जून 2019 का पीरियड था और उससे पहले दिसंबर 2018 में इतना प्रेशर आ चुका था, लोगों ने मुझे they were taunting on me so much, that's why मैंने टारगेट कर लिया कि अब ये बहुत हो गया, अब मुझे जून 2019 में रिजल्ट देना ही है। तो मैंने uh, मम्मी से प्रॉमिस किया कि माँ मैं तुम्हें जून 2019 में डबल सरप्राइज़ देने वाला हूँ। पहला सरप्राइज़ कि मैं एब्डोमिनल ट्यूबरक्लोसिस से लड़के मुक्त हो जाऊंगा, मैं बीमारी से फ्री हो जाऊंगा। और दूसरा सरप्राइज़, मैं लोगों के ताने से, अपने ही लोगों के ताने से, जिन लोगों ने मुझे खिलाया पिलाया, जिन लोगों ने मुझे गोद में खिलाया है, उन लोगों के ताने से मैं मुक्त हो जाऊंगा। मैं आपको JRF का रिजल्ट देने वाला हूं। तो बारी आई जून 2019 की। तो जून 2019 का एग्ज़ाम था, तो चार बार से मेरा रिजल्ट नहीं हो रहा था। चार बार असफल होने के बावजूद आप पांचवी बार के लिए यदि तैयार होते हैं तो उसके पीछे आपका सिर्फ और सिर्फ स्पिरिट, आपका डेडिकेशन लेवल काम कर रहा होता है। तो जब मैं वहाँ से निकला तो जून 2019 की तैयारी में फिर से लग गया। माँ से मैंने प्रॉमिस किया था और मैंने इस बार सारे लोगों से संपर्क तोड़ दिए। मैं जब भी घर जाता था तो घर में मैं खाना ज़रूर खाता था, लेकिन खाने के साथ साथ मुझे ताने भी मिलते थे कि अब यार कब तक पढ़ोगे, अब तो निकाल लो, तुम्हारी उम्र इतनी हो गई है, क्या करोगे, या तो छोड़ दो या तुम एसएससी का तैयारी करो। और मैं शुरू से एसएससी का, मैं नहीं चाहता हूँ कि मैं एसएससी मुझसे नहीं हो सकता है, मैं NET ही कर सकता हूँ, मैं हमेशा बोलता था। तो मैं जब अगली बार आया तो मैंने सोच लिया कि अब इस बार आऊँगा मैं रिजल्ट निकाल करके आऊँगा। तो मैं छः से नौ महीने के लिए मैं घर जाना बंद कर देना। मैं घर जाता था ना, मैं नानी गाँव जाता था। तो जून 2019 की एग्ज़ाम की बारी की बात आई तो उस दौरान मेरी तैयारी जो थी वो क्लाइमेक्स पर चली गई। मैंने दिन रात पढ़ना शुरू किया और पढ़ाने भी जाता था, दिन रात पढ़ता भी था, खुद से खाना बनाना और खुद से सारा चीज़ मैनेज करना, उसके बावजूद 10 से 12 घंटे पढ़ाई करना, ये मेरे लिए आसान नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने उसको उसको आसान करके दिखाया। वो जब जून 2019 की एग्ज़ाम की बात आई तो मैंने जून 2019 का एग्ज़ाम का फॉर्म भरा और फिर मेरा सेंटर इस बार वहीं बिहार में पावापुरी में गया था। तो जब पावापुरी में मेरा सेंटर गया तो उस रात जिस अगले सुबह मेरा एग्ज़ाम था तो पूरी रात मुझे नींद नहीं आई। मैं ट्रेन में जा रहा था पकड़कर राजगीर वाले ट्रेन में, तो ट्रेन में मैं रात भर जो गार्ड का रूम होता है, गार्ड के रूम में मैं बैठ करके रात भर पढ़ता गया, मुझे नींद ही नहीं आ रही थी। और मैं जब सुबह एग्ज़ाम सेंटर पे गया और एग्ज़ाम में गया, जब मैंने पेपर वन का सवाल सॉल्व किए तो इस बार मेरे पेपर वन में मैंने काफ़ी अच्छा स्कोर किया पिछले चार बार की तुलना में। तो मैं एग्ज़ाम में बैठा हुआ था तभी मैं समझ गया था कि इस बार तो पक्का JRF होने वाला है, NET से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा, मैं JRF करने वाला हूँ। आपको रिवेंज लेना है किसी के लिए, किसी से, तो वो होता है आपका success. Success is the best revenge. तो आप मेहनत करिए। तो मैंने जब वहाँ से एग्ज़ाम से निकला तो मेरी पहली बात हुई माँ से और मैं उसे बताया कि तुमको सरप्राइज़ जो मैंने किया था वो मिल जाएगा बहुत जल्द।
और फिर मामा से पढ़ी थी तो मामा से ने मैंने ये बात छुपाया कि मेरा JRF नहीं होने वाला। मैं सोचा उनको एक आ, बड़ा सा सरप्राइज़ दूंगा, उनको लगेगा कि ऐसा कैसे हो गया अचानक से। तो फिर जब वहाँ से मैं आया रूम पे तो तेरह जुलाई की रात की बात है। तेरह जुलाई को फाइनली रात में तीन बजे एनटीए ने अपलोड किया रिज़ल्ट। मैं सोया नहीं था, मैं और मेरा दोस्त सुभाष हम लोग आंसर मैच कर चुके थे, तो मुझे पता था कि मेरा इतना परसेंटेज आ रहा है। तो उसमें चूँकि उससे कम परसेंट में ही JRF हो रहा था और उससे मेरा फाइव परसेंट ज़्यादा था, तो मुझे पहले से पता था कि मैं इस बार JRF कर लूँगा। तो रात को तीन बजे रिजल्ट आया और उससे ठीक एक घंटा पहले मैं मामा को बोल करके आया था कि मेरा रिजल्ट बिल्कुल निकल चुका है, बस आप ये समझिए कि वो आपके फ़ोन में आना बस बाकी है, एक जो फॉर्मेलिटी है वो सिर्फ बाकी रह गया। उनको यकीन नहीं हो रहा था। फाइनली मैंने उनको तीन बजे रात में ही बताया कि मेरा रिजल्ट आ गया है और मैंने JRF क्वालिफाई किया है। और तो मामा जो थे, मामा को बताया तो मामा को पूरी रात नींद नहीं आई। मैं माँ को बताया, माँ को यकीन ही नहीं हो रहा था कि ये मतलब एक तरीके से जो एक आपका ड्रीम होता है, जो आप करना चाहते हैं, वो आपके सामने आ जाता है। तो अपने आप खुशी के जो आंसू होते हैं वो माँ को भी बेचैन कर दिया। माँ भी रोने लगी, पापा भी रोए और मेरे छोटे भाई जो मुझे बहुत ज़्यादा कोऑपरेट किया है समय समय पर। और एक जो अप्रत्यक्ष रूप से जो मुझे सबसे ज़्यादा सहयोग मेरे बड़े भाई ने किया, जिन्होंने कभी शो ऑफ नहीं किया कि वो how much he loves me, but I know he loves me very much. The उन्होंने मुझे अप इनडायरेक्टली बहुत ज़्यादा सपोर्ट किया और वो भी बहुत खुश हुए। और अगले दिन चूँकि रिज़ल्ट आ गया था तो ज़िले में सारे लोग जान गए और वहाँ से मुझे कई अखबार वालों में मुझे संपर्क किए और मैंने दो तीन अखबार को टेलीफोनिक इंटरव्यू भी दिया। उसके बाद अगले दिन अखबार में चारों पांचों जितने भी अखबार थे उन सारे अखबारों में मेरे रिजल्ट के आए। और उसके बाद मेरे लिए सबसे खुशी की बात ये थी कि मेरे माता-पिता जिसके घर में खेती करने जाते थे, मजदूरी करने जाते थे, मिट्टी काटने जाते थे, वो लोग अब मेरी माँ को सलाम करने लगे। ये इससे बड़ा प्राउड मोमेंट मेरे लिए कुछ नहीं हो सकता था। तो मैं अपनी माँ के लिए कमा कर कुछ भी दे सकता हूँ, लेकिन ये मैं कमा करके नहीं दे सकता था जो मैंने उनको रिजल्ट के माध्यम से दे दिया। और उन लोगों के जिनके यहाँ वो काम करने जाते थे, उन लोगों ने माँ से कहना शुरू किया कि आपका बेटा जब भी आएगा तो एक बार मिलवाइएगा ज़रूर, हमको अपने बेटे को थोड़ा सा गाइड कर देते तो अच्छा रहता। मेरा मानना है यह है कि यदि आप ज़िंदगी में सफल होना चाहते हैं तो जीवन के दो पहलू होते हैं, एक आपका प्रोफेशनल होता है, एक आपका पर्सनल होता है। तो आप अपने प्रोफेशनल लाइफ को और पर्सनल लाइफ को कभी खिचड़ी ना बनने दें। सीधा शब्दों में कहें तो आप अपने दिमाग और दिल को बैलेंस बनाना जिस दिन सीख गए उस दिन सफलता आपके कदमों में होगी।
इस वीडियो के बारे में अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में हमें बताएं और अपने दोस्तों के साथ ये वीडियो शेयर करना ना भूलें।